हेलो गाइस, मैं Hardeep Singh from Gati group of classes आप सभी का स्वागत करता हूं। गाइस, आज की जो हमारी वीडियो है वो है MCQs जो कि बेस्ड ऑन प्योर NCERT के ऊपर बेस्ड है आपकी क्लास प्लस टू पेंटिंग के लिए। <clears throat> लेकिन इसमें RAJASTHANI SCHOOL OF ART का हम दूसरा पार्ट करेंगे, themes of painting and and overview. और इस theme of painting and overview topic का ये पार्ट वन है, इसका पार्ट टू भी आएगा। पहले हमने बात की थी सिर्फ और सिर्फ इंट्रोडक्शन में से कुछ क्वेश्चंस के हमने बात की थी। तो शुरू करते हैं बिना कोई टाइम वेस्ट किए। जैसे कि सबसे पहले हमारे पास क्वेश्चन है <clears throat> कि कुछ ऐसे कल्ट जैसे कि रामकृष्णा वेस्टर्न में, नॉर्दर्न में और सेंट्रल इंडिया में भक्ति मूवमेंट की जगह पे एक वो क्या हुआ था, एक जगह पे ऐसा क्या था मतलब जो पूरे के पूरे इंडिया में शुरू हो चुका था, वैष्णविज्म, शैविज्म, हिंदुइज्म या Buddhism. So the answer is Vaishnavism. ठीक है, वो बहुत ही ज्यादा पॉपुलर हो चुका था वैष्णविज्म। ठीक है ना। Vaishnavism had become very popular in many parts of Western, Northern and Central India in which century? कौन सी सेंचुरी में हुआ ये? ये सारे का सारा हुआ है सिक्सटींथ सेंचुरी में। <clears throat> वैष्णविज्म, वैष्णविज्म जो है वो कौन सी मूवमेंट, ऐसी कौन सी मूवमेंट है? रिफॉर्म मूवमेंट है, नेशनल मूवमेंट है, भक्ति है या रिलीजियस है? तो आंसर है भक्ति मूवमेंट जो है उसकी मतलब उसके अंडर ये सारे के सारे जो एक मूवमेंट थी जिसमें वैष्णविज्म इतना ज्यादा पॉपुलर हो चुका था। ऐसी कौन सी मूवमेंट थी जिसने had swept the entire subcontinent के ऊपर उसने अपना वो राज्य कर लिया था? कौन सी? ऑब्वियस सी बात है, the answer is Bhakti movement. Who was not only worshipped as God but also an idol lover. उसको एक लवर भी माना जाता है, राम जी, शिव जी, गोविंदा और Krishna. So the answer is Krishna. ठीक है, ये आपको याद रखना है। <clears throat> In which school love was cherished as a religious theme? Love को एक रिलीजियस थीम की जगह पे लिया गया, मतलब कृष्ण और राधा के बीच में जो लव है उसको दिखाया गया यहाँ पे। <clears throat> ऐसा कौन सा स्कूल था? सेंट्रल मारवा, पहाड़ी, राजपूत या Mughal school? Answer is Rajput school. ठीक है, याद रखना है। Which of the following are the main reasons that imply towards the popularity of Ramakrishna themes? क्यों ज्यादा इतनी ज्यादा पॉपुलर हुई है, है ना? कौन सा मतलब रीजन था मेन? That is कौन सा रीजन था? ये देखो भी यहाँ पे हमारे पास जो चार ऑप्शंस हैं, ऑब्वियस सी बात है <clears throat> ये हमारे क्वेश्चन का पार्ट है। Bhakti movement and Shaivism, religious reforms, literary text based on their lives, rulers forced the people to worship them. So the कौन सा ऐसा हो सकता है? So the answer is D, one, two and three. ठीक है ना, क्योंकि रूलर्स ने उनको फोर्स नहीं किया तो इसको हम कंसीडर नहीं करेंगे। सो ये तीनों के तीनों जो पार्ट है उसको हम मानेंगे कि these are the following reasons.
भक्ति कल्ट किस स्कूल ऑफ मिनिएचर पेंटिंग के साथ रिलेट करता है? Pala school of Apabhramsh style, Rajasthani school या फिर नन ऑफ द अबव? तो आंसर इज राजस्थानी स्कूल, ठीक है ना। अपभ्रंश स्टाइल के बारे में अभी हम बात नहीं कर रहे हैं, ये याद रखना। Rajasthani school who was perceived as the creator from the creation was a supportive emanation. Ram ji को माना गया, शिव जी को, भगत या Krishna. So the answer is Krishna ji को एक क्रिएटर के तौर पे देखा जाता है, ठीक है। In Geet Govinda paintings who was considered as the human soul, जिसने अपने आप को दे दिया कि भगवान को दे दिया भाई। राधा है, पद्मिनी है, बनी ठनी है या राय परवीन है। So the answer is Radha, ठीक है। यहाँ पे देखिए एक बात याद रखना भाई, ये राधा है, ये राधा मतलब जो कृष्ण जी वाली राधा है, ये भी राधा है लेकिन ये राधा बनी ठनी है, ये याद रखना बिल्कुल, ठीक है ना। ये राधा और है, ये राधा और है, ठीक है। सो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, sole devotion to the deities pictured by Radha ji के द्वारा किया गया to the Krishna is illustrated in which paintings? कौन सी पेंटिंग में? रसिक प्रिया, रस मंजरी, पहाड़ी या Geet Govinda? So the answer is Geet Govinda painting, ठीक है। अच्छा, गीत गोविंदा को किसने कंपोज किया? So the answer is Jaydev. अच्छा, गीत गोविंदा कौन सी सेंचुरी में कंपोज किया गया? The answer is twelfth century. In whose court Jaydev was believed to be the court poet? Raja Sawan Singh के थे, राज सिंह के थे, लक्ष्मण सेन थे, राजा मधुकर शाह के थे। ऑब्वियस सी बात है, the answer is Lakshman Sen, ठीक है। लक्ष्मण सेन किस रीजन को बिलोंग करते हैं? उड़ीसा, बंगाल, राजस्थान या मेवाड़? Answer is Bengal. मतलब कि अगर हम हमें ये क्वेश्चन भी आ जाए कि कौन से रीजन में जो है वो थे वहां पे, कौन है ना, कौन से रीजन में जयदेव जो है वो कोर्ट पोइट थे, तो हम उसका भी आंसर बंगाल ही देंगे। <clears throat> What was Geet Govinda? Geet Govinda है क्या? Song of coward, cowherd, bouquet of delight, folklore, song of love. The answer is song of cowherd. गवाले है ना, जो गैया चराते हैं, है ना, that is Geet Govinda. ये एक लिरिकल पोइम है, किस लैंग्वेज में इसको लिखा गया? So the answer is Sanskrit language में लिखा गया। Which is a lyrical poem जो श्रृंगार रस, श्रृंगार रस क्या होता है? जिसमें प्यार वगैरह हो, है ना, उसको हम बोलते हैं। एंड पोर्ट्रे द मिथिकल, मतलब between Radha and Krishna through worldly imaginaries. Chaurpan, Shikha, Ras Manjari, Geet Govinda, Laurchanda. So answer is Geet Govinda, जिसमें श्रृंगार रस के बारे में बताया गया है। रस मंजरी को हम एक और चीज बोलते हैं, that is also known as bouquet of delight, ठीक है, ये याद रखना आपको। रस मंजरी को हम बोलते हैं बुके ऑफ डिलाइट।
ठीक है, जो हमने पहले बात की है, मतलब कि हमने पहले बात की है that is of Geet Govinda, उसको हम अलग चीज बोलते हैं, ठीक है, ये याद रखना आपको, ठीक है। अच्छा, तो the next question is Ras Manjari, एक अनदर फेवरेट आर्टिस्ट जो मनाते थे उसके ऊपर पेंटिंग, तो उसने कंपोज किया Bhanudatt, Bihari Lal, Keshav Das, Jaydev. Answer is Bhanudatt ji ने इसको कंपोज किया है। Who was Bhanudatt, कौन थे वो? He was a Maithili Brahmin. B, answer is B, Maithili Brahmin. Bhanudatt किस जगह को बिलोंग करते थे? बंगाल, बिहार, मारवाड़ या Madhya Pradesh? The answer is Bihar को बिलोंग करते थे। भानुदत्त जी ने रस मंजरी जो बनाई है वो किस सेंचुरी में बनाई है? ऑब्वियस सी बात है, आंसर is फोर्टीन सेंचुरी में बनाई है। What is the time period of painting Krishna and Gopis in the forest? उसका टाइम पीरियड क्या है? The answer is 1550 AD. अगर आपको वहां पे एडी भी आ जाए ना तो भी यही आंसर रहेगा, ठीक है, याद रखना। Krishna with gopis and gopis in the forest painting is from which lyrical poem? Rasmanjari, Geet Govinda, Rasik Priya, Kavi Priya. The answer is Geet Govinda, ठीक है। Krishna with gopis and gopis in the forest painting belong to which sub school of Rajasthan? Marwar, Bundi, Mewar और Bachauli. The answer is Mewar school of art के साथ, ठीक है। टेक्स्ट रस मंजरी, क्योंकि ये एक वो है ना, टेक्स्ट है ना, लिखा हुआ है, was written in which language? Sanskrit, Prakrit, Hindi, Nagari. So the answer is Sanskrit language में। रस मंजरी जो टेक्स्ट है ये एक ट्रेटाइज है ना, एक मैन्युस्क्रिप्ट है, that is based on which, that is on रस, क्योंकि हमने पहले बात की है ना श्रृंगार रस की है ना। तो अभी which text deals with the classification of nayikas and nayaks, obviously बात है हीरोज एंड हीरोइंस, Chaur Panchshikha, Laur Chandra, Rasmanjari, Sohni Mahiwal. The answer is Rasmanjari, ठीक है। From which, from the following classification of nayikas which are according to the age, कौन से एज के अकॉर्डिंग किसको मतलब किया गया है? That is बाल, तरुणा, परोढ़ा। बाल क्या होता है? बचपन, तरुणा मीन्स जवानी, परोढ़ा मीन्स जो अभी बुजुर्ग हो चुके हैं ना उसके बारे में। पद्मिनी, चित्रिणी, शंखिनी, हस्तिनी एक्सेट्रा, ये किसके बेसिस पे क्लासिफिकेशन की गई है? That is on physio physiognomic traits, physiognomics है ना। अभी ये याद रखना भाई, ये क्या होते हैं? कैरेक्टर्स, ठीक है ना, याद रखना कैरेक्टर के ऊपर बेस्ड होते हैं ना। अगर आपको वहां पे वो भी आ जाए ना कि भाई फिजियोग्नोमिक ट्रेट्स क्या होते हैं, तो ऑब्वियस सी बात है वो कैरेक्टर के ऊपर बेस्ड होते हैं, ठीक है ना। खंडिता, वसंग सज्जा एंड अभिसारिका, उत्का, इनकी क्लासिफिकेशन किस पे बेसिस पे की गई है? That is on according to their emotional states के ऊपर की गई है, ठीक है ना। In which school Krishna is not mention in the text, लेकिन फिर भी उनको लवर किया और टाइप किया गया, मतलब उनको पेंट पेंट किया गया है स्कूल में, है ना? The answer is Rajasthani school. तो thank you very much guys, आज के लिए हम इतने ही करेंगे, ठीक है। बाकी की जो इसके बाकी के जो क्वेश्चन है वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Thank you very much guys, और हाँ प्लीज वीडियो को शेयर करना, लाइक करना, फॉलो करना चैनल को और सब्सक्राइब भी कर देना, घंटा जरूर दबा देना भाई। Thank you very much guys, bye bye everyone.